हाई फ्रेंट्स कल के वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि आटा कौन सा बेष्ट होता है कौन सा आटा आपको यूज करना चाहिए तो उसमें मैंने बताया था अगर आप लोग खुछ से पिसवा कर गहूं यूज करते हैं आटा तो वो बेष्ट है उसके बाद हमने बताया सबस्कार था अगर नहीं पिसवा पाते हैं तो कौन सा आटा यूज करना चाहिए वो आप लोग पिछले वीडियो में देख सकते हैं आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मल्ति करेंगे कि मल्टी ग्रेंट जो आता है उसमें कौन-कौन से चीजे मिलाई आती है या कै जो आटा होता है उसमें किस अनाज का क्या रेसियो होना चाहिए वह भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मल्टी ग्रेन आटा में सबसे पहले आप लोग चना यूज कर सकते हैं चना जो होता है आपको बलड सुगर जो बढ़ी होती उसको कंट्रोल करता है कोलेस्टरोल बढ़ा होता है उसको कंट्रोल करता है और प्रोटीन का भी अच्छा सोर्स होता है तो एक चना आप यूज कर सकते हैं बाजरा यूज कर सकते हैं बाजरा जो होता है बोडी के टॉक्सिन्स को बाहर करता है मतलब डीटॉक्सिफाई करता है और जो जो होता है जो यूज कर सकते हैं जो किड्नी की हेल्थ को आपको इंप्रोब करता है इसके बाद रागी होता है रागी को भी आप लोग यूज कर सकते हैं क्योंकि रागी जो होता है लो कैलोरी का सोर्स होता है और यह आपको वेट लॉस करने में हेल्प करता है इसके बाद वेट तो लॉस क रवता ही करता है लेकिन यह आपको जो होते हैं उनको मजबूत बनाता है तो रागी चना जो बाजरा ये चार अनाज आप लोग यहूं के आटे के साथ एड़ करके multi-grain आटा बना सकते हैं अब हम बात करते हैं कि multi grain आटा जो आप बनाएंगे वो उसमें क्या-क्या ratio में आप लोग इसको मिलाएंगे तो multi grain आटा बनाने के लिए आप लोग जिसे आपने अगर गेहू का आटा लिया है 20 kg तो उसमें आपको चना लेना है 5 kg और आपको जव लेना है उसमें 4 kg बाजरा आप लेंगे उसमें 2 kg और रागी आप लेंगे उसमें 2 kg इस रेशियो में बनाकर आपका multi grain आटा रेडी हो जाता है और यह आटा खाने से आप लोग हेल्दी रहेंगे आपको कई बीमारियों से बचने में हेल्प होगी क्योंकि आप लोग ने देखा होगा पूराने आटा खा रहें इसकी वज़र से ही कई सारी बीमारियां होती हैं तो आटे का भी बहुत ही एहम रोल है तो आप लोग अगर घर पर बना सकते हैं तो बना लीजिए वो बेश्ट है अगर नहीं बना सकते हैं तो आप लोग order कर सकते हैं आयूस industries में आप लोग को यह आटा multi grain आटा मिल जाएगा अब बात करते हैं इसको हमको mix करके रखना चाहिए या separate रखना चाहिए तो सबसे अच्छा तो यही है कि आप लोग जो यह अलग-अलग अनाज पिसवा कर उनको separate रखिए उसके जब आपको ज़रोत हो तब mix करके आप बना सकते हैं क्योंकि mix करके रखन करके रखना है